हाय दोस्तों, मैं हूं पंकज यादव और आप देख रहे हैं मेरे YouTube channel Pankaj study centre. तो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा नेफ्रॉन के कार्य के बारे में। जी हाँ दोस्तों, तो चलिए इस वीडियो को हम शानदार तरीके से शुरुआत करते हैं। सबसे पहले मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं कि किडनी के भीतर लगभग एक मिलियन नेफ्रॉन, नेफ्रॉन यानी वृक्काणु होते हैं। और किडनी का बहुत सारे नाम बोला जा सकता है, जैसे किडनी एक इंग्लिश वर्ड है, इसे हिंदी में आप कह सकते हैं वृक्क कहिए या फिर गुर्दा कहिए, इस तीनों नाम से आप इसको हम जानते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो आप यहाँ एक बात तो क्लियर हो चुकी है कि नेफ्रॉन यानी वृक्काणु जो होती है वो किडनी के अंदर कितने होते हैं, तो एक मिलियन। ये जो बड़ा सा आप साइज देख रहे हैं नेफ्रॉन का चित्र यानी वृक्काणु का, इतना बड़ा जो है, तो ये तो बड़ा करके दिखाया गया है, लेकिन इसमें किडनी के अंदर जो होता है वो छोटे-छोटे होते हैं। और कितने होते हैं, तो एक मिलियन यानी दस लाख के बराबर। ओके दोस्तों, तो अब हम बात करेंगे आपको कि नेफ्रॉन जो होता है वो किडनी के अंदर मुख्य रूप से दो महत्वपूर्ण कार्य संपन्न करते हैं। पहला कार्य यह है कि रुधिर में सभी उत्सर्जित पदार्थों को हटा देते हैं तथा रुधिर में आवश्यक पोषक तत्वों को बनाए रखते हैं। ओके, दूसरा हमारे पास है कि नेफ्रॉन का मुख्य कार्य है रक्त को शुद्ध करना। जी हाँ, इस बात को याद रखिएगा कि अगर आपसे पूछा जाए कि नेफ्रॉन का मुख्य कार्य क्या है, तो आप कहिएगा रक्त को शुद्ध करना यानी फिल्टर करना। ओके, आइए हम आगे बढ़ते हैं। आगे हम देख रहे हैं कि आप जो यहाँ आप देख रहे हैं प्याले नुमा संरचना, ओके, जो आप प्याले नुमा संरचना देख रहे हैं उसे हम कहते हैं बोमन संपुट। अगर आपको कहा जाए कि नेफ्रॉन के प्याले नुमा संरचना को क्या कहते हैं, तो आप कहेंगे बोमन संपुट। ओके गाइस, तो उम्मीद है कि इस क्वेश्चन को आप समझ गए होंगे। अब मैं आपको यह क्लियर कर दूं कि नेफ्रॉन के दो पार्ट होते हैं। कौन-कौन? वो होता है ग्लोमेरुलस, क्या होते हैं ग्लोमेरुलस, और दूसरा रीनल ट्यूबुलस, रीनल ट्यूबुलस होता है। तो ये दोनों जो होता है क्या, नेफ्रॉन के दो पार्ट होते हैं। ओके फ्रेंड्स, यदि आपको यह वीडियो पसंद आई है तो लाइक कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। अगर इसमें किसी तरह की त्रुटि आपको लग रही है तो आप हमें कमेंट करें। ओके फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।